हेलो डियर स्टूदेंस वेलकम तु दा ओफिशल यूटूब चैनल आफ दा होम एकडमी जेकी एससबी एक्जामिनेशन के लिए आज हम मौटन हिस्ट्री का टॉपिक स्टार्ट करेंगे इन लेक्टर सीरीज को फालो कीजिए लेक्टर सीरीज जो होंगे वह शौट रहेंग रिक्वेश्ट आफ सभी से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए हैं स्टार्ट करते हैं आज हम अपना पहला टॉपिक और टॉपिक रहेगा आपका एडवेंट आफ दा यूरूपिक यह वो टॉपिक है जहां से कोशन शूर है कि आपका इग्जामनिशन में जरूर आएगा आप जानते हैं कि हम बच्पन से पड़े है कि इन्डिया में कुछ ऐसी यूरॉपियन्स पावर आई थी और ब्रिटिश के बारे में हम जानते हैं कि हमको जो freedom मिली है वो ब्रिटिश से मिली थी 1947 में इसी तरीके से ब्रिटिश नहीं एक बलके पांच ऐसी powers जो है यूरप से जो है वो एशिया आती है और इन में से हम सबी जानते हैं कि सिर्फ ब्रिटिश ही है जो यानि कि English है जो हम ब्रिटिश कहते है यही successful होते है साशन करने में प्रिटिश भी आए लेकिन जो है इनके सिर्फ पूरी कंट्री में नहीं हो पाई डैच भी आए डैनिश भी आए और फ्रेंच भी आए यह ऐसी पांच यूर्पन पावर्स जो थी वो इंडिया आती है अब यह जो स्लाइड है यहां से भी कोशन जो है दो कोशन बनते हैं पहला जो है इनका क्रोनलिजिकल आडर जो है आप सभी को याद रखना चाहिए कि सबसे पहले कोन आए लाश्ट कोन आए तो एक स्रिक्वेंस में आप सभी याद रखेंगे देखिए मैं आपको बता सबसे पहले जो है प्रोटोग्यूस आए पी से याद रखेंगे पी माने पहले पी मतलब प्रोटोग्यूस उसके बाद डी डच पी के बाद डी डच आए फिर बिटिश पर आप कह सकते हैं जिसे आप इंगलिश कहते हैं और फिर से इंडी और लाश्ट को हमसा भी जानते ह के फ्रेंच आए फ्रेंच के बारे में ये बात है कि सबसे आखिर में आए और सबसे पहले चले गए तो यह देख लीजिए यह आपके लिए स्लाइट तया है एड्वेंट अफड़ यूर्पेन में आपको दूसरा पॉइंट क्या यादखना है इनकी डेड़ से यादखनी है कि कौन सी पावर कब आती है प्रोटोगिस जो है वो 1498 में आते हैं डेच 1602 में आते हैं इंगलिश 1608 में आते हैं और डैनिश जो है 1606 में आ आते हैं तो यह वो पांच यूर्पेन पावर्स हैं जो के भारत आई अब नीचे आप एक फिगर देखेंगे या आप सिर्फ आपी के लिए यहां पर देखें यह इंडिया है लड़े स्पोस्कों यहां पर जो है यूरॉप आ रहे हैं यहां पर हमने शिप्स का यहां पर फिगर में जो है दिखाया गया क्योंकि कि तो का जो था मोडव ट्रांसपोर्ट जो है वो शिप्था सुमंत्र के रास्ते ही वो आया करते थे अब हम अपने को आज की वीडियो में हम सिर्फ प्रोडिव्यूस के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि वही इंडिया में सबसे पहले आए तो अपने को हम यहीं तक जो हाद सीमित रखेंगे लेकर जितने भी यूर्गेंस पावर आई इंडिया में उनका में जो है वो एम था साशन करना चाहे हम प्रोडिव्यूस की बात करेंगे चाहे डच की बात करेंगे चाहे हम डैनिश की बात करेंगे या जो है हम French यह बात करेंगे में जो ultimate जो इनका गोल था वो यह था कि यहाँ पर साशन करना है यहाँ पर हकूमत करना लेकिन हम जानते हैं कि हर कोई इसमें कामयाप नहीं हुआ इनमें जो कामयाप हुए वो सरी British हुए बाकी जो है उन्होंने ट्राइ किया लेकिन कामयाप नहीं हो सके लेकिन British जो थे वो कामयाप हुए क्यों कामयाप हुए क्योंकि British ने जो है काफी सबर किया काफी patience रखा और initially जो है वो trade के लिए आए उन्होंने तक्रीबन 100 साल के समय में जो है ये तक नहीं कहा कि हम यहां पर जो है कोई न कोई हुकूमत करने आए है या किसी तरीगी की military superiority दिखाए बलके वो अपने को सुर्फ trade specific रखे और जो वहां के उस time के राजा महराचा थे उनका trust जीतने की कोशिश की बलके एक important काम ये किया 100 साल जो वो भारत में रहे उस time तक जो है उन्होंने जो है लोगों को यहां पर समझा कि यहां की कम्या क्या है इंडिया की कम्या क्या है तो उन कम्यों को पकड़ के जो है आइसा ऐसा वो trade से जो है military superiority की तरफ जो है शिफ्ट हुए और final जो उनका था कि यहां पर हमने जो है वो साशन करना है यहां पर हमने हकूमत करनी है और final जो है वो उसमें काम्या क्यों है क्यों कि उन्होंने यहां की कम्यों को जाना यहां पर रहे के जो है और काफी सबर रखा patience रखा 100 साल तर तो पहले आज हम हम जो है वो प्रोटीगूस को देखेंगे आप जानते हैं जो प्रोटीगूस जो है इनके सेलर काफी मुशूर है आपने जो है वो discoveries जो है वो पढ़ी होगी कि different different country को जो है किसमें डिस्कॉर किया अब जैनरली देखेंगे European है और European में जो है इन्होंने अपने लिए शिप्स बनाए तो शिप्स बनाना ये नेवल्स जो काम जो थे वह प्रोटिगूस बहुत अच्छे से जानते थे अगर आप देखेंगे मैप में यह हमारे पर यह इंडिया है और प्रोटिगूस यहां से होते वे यह ट्रेटूट पगड़ते हुए जो है वो इंडिया आते हैं यहां से यह इंडिया आते हैं मैप तो आप समझ गए होंगे अब हम जो है बात करते हैं कि इस इवामिनिशन पाइंट आव यू से कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है पहली बाद कोशन आता है इट वस अ प्रोटिगूस हो फॉर्स डिस्कवर जो इंडिया आते हैं तो प्रोटिगूस के जो सेलर थे उनका नाम था वास्कू डागामा वास्कू डागामा जो थे वह इंडिया आते हैं अब इंडिया में मैंने आप मैप में दिखाया कि इंडिया में वह किस जगह आ रहे हैं अगर आप गौर से देखेंगे यह वह अब डेट आती है कि वह किस डेट को यहां पर इंडिया आए तो यह डेट भी आप यात रखेंगे 20 माई था 1498 तो सन यात रखें और डेट यात रखें कि 20 माई को जो है 1498 में आते हैं अच्छा जब एक कालिकत आते हैं यानि के कोजी कोडे में यह कदम रखते हैं उस टाइम के जो वहां के रूलर थे उनका नाम बताईए तो इस टाइम के जो रूलर थे वो कौन थे किंग जैमोरिन थे किंग जैमोरिन जो थे उस टाइम के लोकल रूलर थे कैलिकेट के वैस्कूड गामा जिस शिप्स याते है उस शिप्स का नाम बताईए तो अग्जा एक्जा इ काली मिर्चे लेके गए इंडिया से ब्लैक पेपर लेके गए और यूर्पन मार्केट में वापस चले गए और यूर्पन मार्केट में वहाँ पर बेजा तो इन्होंने देखा इनको जो प्रॉफिट हुआ वह 60 टाइम्स हायर प्रॉफिट हुआ आफ्र श्टैंग इंडिया फॉर पीड़ आल्मोश थ्री मन्थ वास्कुट अगामा जो है वो रिटन होते हैं कहां पर अपनी कंट्री यूरप के लिए वापस चले जाते हैं अब यूरप जहीं आके लिन नहीं जाते हैं बलके अपने साथ एक शिप पूरा ले जाते हैं इस गोवा रहता है आप देखेंगे यह दो एरो है कि यह आए जो है वो कैली कट से लेकिन जब गए है तो वह इस एरो से चले गए यानि कि गोवा के रासे वो वापस के हैं ओफुली यहां तक आप चीज़ें जो हैं अंडिस्टैंड कर पाएंगे आगे चलते वे टॉपिक को कंप्लिट करेंगे देखें बट सून क्या होता है जो वास्विड अगामा थे जब उन्होंने यूरप मार्केट में अपना सारा जो है वो माल बेचा ब्लैक पेपर को बेचा फिर जो है यह इंडिया दुबारा आते हैं पहली बार 1498 में आते हैं मई के महीने में और दूसर करके आते हैं तो यहां पर आते हुए जो है कि ट्रेडिंग फेक्टरी बनाते हैं अब कोशन आ सकते हैं कि प्रोटिगूर्स ने जो है अपने को जो है सीमित रखा था वेस्टरन जो है हमारा कोश्ट है उस तरफ लेकि कोश्ट की जो है उस टाइम एक खास वैली हुआ करती थी क्योंकि मोड अफ कोमिकेशन की अगर मोड अफ ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात करते हैं इस टाइम शिप्स था तो वह एरिया जो सुमंदर के आसपास रहा करते थे उनकी एक अपनी इंपॉर्टन्स थी इस वजह से जो है यहां पर इरू ने अपनी ट्रेडिंग फेक लेटर ढ़ ऐां किंग जैमोरीं थे उनका ज जंक कर के जो है उनको डीफिट किया प्रोटोगेशर ने वही रूलर जिस रूलर ने इनका वेलकम किया था वास्ट्री अग्मां मेरा पर याइनोंने टिफीट किया उन्हें हराया Mrs. King Mrs. Kingrene को भीम्रीन गया उसके बाद प्रोडिविज्ण नहीं अपनी मिल्टरी सुक्रियरिटी इस्टैबलिश कर दी गई अब यह मिल्टरी सुक्रियरिटी अपनी इस्टैबलिश कर दी गई उसके बाद जो है अब यहां पर इन्होंने गावरन करना था तो इस गावरन के लिए जो है इन्होंने अपने पहले गावनर अपाइंड किये पहले गावनर का नाम आ जाए तब याद रखिएंगे अब सभी यह इस examination के लिए, लेकिन history यही है, चाहिए किसी भी examination के लिए प्रिपर कर रहे हो, psycho psychology कर रहे हो, civil services के लिए कर रहे हो, prelims के लिए कर रहे हो, तो यह videos जो है आप के लिए equally important होने वाली है, क्योंकि इससे बार चीज़े नहीं पूछी जाती, ये जो है NCRT का करक्स भी है क्योंकि जो भी मैं नोट बनाता हूँ NCRT भी उसमें पढ़ी होती है और जो famous books होती है वो भी पढ़ी होती है तो एक complete जो है देने की चीज़ कोशिश करते है लेकि नोट से इतने short में रखता हूँ ताकि जो है exam का time जायन हो और हर वो important चीज़ जो भी पूछी जाती है उसे cover कर पाए है देखिए अब जो Francisco D.L.Media थे वो कौन थे याद रखेंगे समभी के प्रोटिगुल उसके पहले governor इंडिया में थे जो प्रोटिगुल ने अपने पहले governor appoint के थे इंडिया में उनका नाम क्या था Francisco D.L.Media थे लेकिन Francisco D.L.Media की अपनी एक policy थी वो govern कर रहे थी वो अपनी policy के तहर जो है govern कर रहे थे पहली बात कि इंडिया को जो है उन्होंने जो है अपना जो rule था अपनी जो superiority थी वो जाद एक्स्वेंड नहीं की इंडिया में वो अपने को जो है वो इंडियन ओशन में जो है सीमित रखना चाते थे वहीं तक जो है अपने को रखना चाते थे और उसी policy को उनकी कहते है blue water policy ये examination में question आया वा है जे के इस बीक में बात करता हूँ देखें blue water policy क्या था जो प्रोटिग्यू के जो है वो governor थे नाम था उनका फ्रांसिसको डियल मेडिया उनकी एक policy थी कि उन्होंने जो है इंडियन ओशन तक ही अपने को जो है centric रखना था तो इसी को कहा जाता है blue water policy और प्रोटिग्यूस को कहा जाता है master of the Indian motion याद रखेंगे आप सभी इसे अब देखें फ्रांसिसको डियल मेडिया के बाद जो है governor change होते है और अब जो governor बनते है वो अलफेंसो डी अलबर्ग्यू यह काफी important governor है क्योंकि इन्ही को माना जाता है real founder और actual founder of produce power in India Almedia को जो है 1509 में यह replace करते है और यह क्या करते है उसके बाद 1509 में यह governor बनते है और 1510 में जो है यह गोवा को capture कर लेते है हम जाते है प्रोटिग्यूस जो है आज भी गोवा में है प्रोटिग्यूस जो थे सबसे पहले भारत लेकिन सबसे आखिर में जाने वाले है यहां पर जो है गोवा को capture करने वाले कौन थे अलफेंजो अलब क्योर की जो थे आप spelling देख लीचे यह जो थे अलफेंजो अलब क्योर की जो थे यह second governor बनते है प्रोटिग्यूस के इंडिया में और जो है उस टाइम जो है सुल्दान आप बिजयपुर जो थे उन्हें जो है यह हराते हैं और जो है गोवा को capture करते हैं अभी तक हम पढ़े थे पंदरसो नव तक जो थे प्रोटिग्यूस की जो capital थी वो क्या थी वो कोचिन थी कोचिन थी पंदरसो नव में भी कोचिन रहती है लेकिन अभी आप फ्यूचर में पढ़ने जा रहे हैं कि वो गोवा जो इन्होंने अभी capture किया वो पंदरसो थीज के आसपा जो है प्रोटिग्यूस की permanent capital बन जाती है तो वो capital जो है वो shift कर लेते हैं अब जो हमारे अलफेंसो अलबू क्यूर की जो थे इन्होंने को अच्छे काम भी किये जैसे कि इन्होंने जो है prohibited सथी प्रैक्टिस इन इंडिया आप पढ़े होंगे बहुत से ऐसे जो है वो ruler आए बहुत से यूर्पेंस भी आए ऐसे governor भी आए वाइसराइ भी आए जिन्होंने जो है सथी प्रैक्टिस को जो है वो बंद किया था इंडिया में prohibited किया था इसे रोका कहा था लेकिन आप जानते हैं कि permanent किसने रोका है last में जो है जैसे जैसे modern भी होते गे लोग इस प्रैक्टिस को जो है वो जो है वो permanent जो है वो बंद कर दिया किया तो वो विल्लियम बेंटिक जो थे 50 जो है 1829 के आसपास जो थे साथी प्रैक्टिस को उन्होंने permanently बंद किया था इससे पहले औरंग्जेप ने भी किया था लेकिन वो सारा जो था वो temporary था क्योंके लोग जो थे उनका culture जो था वो ये कहते थे कि हमारे culture के साथ जो है ये powers जो है वो खेल रही है तो उन्हें पसंद नहीं था इस practice में क्या था अगर कोई पती जो है मर जाता था तो उसकी पतनी को उसके साथ जो है वो जिन्दा जला दिया जाता था तो इसे जो है वो जो है अलफेंसो डी अलबरक्यू जो प्रोड़ूज के पहले European powers आई थी उन्होंने जो है शिरुवात की तीम अलफेंसो डी अलबरक्यू जो है काफी important है आप जानते है कि आजकल mango का season आने वाला है और यह जो mango की एक variety थी अलफेंसो यह जो है इन्ही के नाम पे पड़ी है इन्होंने बहुत से ऐसे काम किये जैसे potatoes जो है इंडिया में लेके आए पहले इनके बारे में कुछ देख लेते हैं यह इनका जो है एक picture बनाया हुए है इसे डियू का गोवा कहा जाता है इस जनरली कंसीडर मिल्टरी जीनियस भी कहा जाता है प्रोबेबली दे ग्रेटेश्ट नेवल कमांडर आफ दा एज प्रोटीगूल के जो है कमांडर काफी इंबॉटेंट है नेवल कमांडर हैं बात करते प्रोटीगूल के रहें इंडिया में पंद्रा सो नौ से ले पंद्रा सो पंद्रा तक रहें और इनका एक इंपॉर्टेंट काम वो यही था कि इन्होंने गोवा को कैप्चर किया जो आखिर तक जो है गोवा की कैपिटल रही अब जो मैंगो की एक वराइटी थी वह इनहीं के नाम पर पाड़ी है एलफेंसो डी अलबेर्क्यू के नाम पर बनी है और इन्होंने जो है प्रोटीगूस की कॉर्णी जो है इंडिया में बनवाई अब हम बात करते हैं आगे एक और गोवर्णर बनते हैं इनके बाद क्रिबन 8-9 साल लेकिन यह इनके इंपॉर्टेंट गोवर्णर है एलफेंसो डी अलबेर्क्यू जो है यह तो रियल फॉंडर रहे प्रोटीगूस के इंडिया में यह स्टेप जो है याद बखेंगे अब यह है गोवा सिर्फ से सब्सीक्वेंटली बिकम दा गोवा को जो है इनके पीटल बनाएम उसके बाद पर नीनो दो कुणहा जो थे, ये झालन में घॉट बनते हैं और ये जो है आके दावनुंर्द्योग को कैप्चर करते हैं। यह तो प्रेजियून का मैप है उस टाममंगेंुों डि बहृ को बखालीत, बलकाय मंभbracht द तरीके से जो है उस टाइम जो था जब इन्हों ने जो है दमा ने दियू को कैप्चर किया मॉंबाई जो एक इंपोर्टेंट जो था वो लेस्ट थी ट्रेड के वले वो भी इसका पाट था और ये नीनुदा कुनाही ही थे जिनोंने जो है पंद्रह सो थीस में कैपिटल को शिफ्ट किया कोचिन से गोवा जो है वो कैपिटल को शिफ्ट किया बाइद एंड आफ दे 16th सेंचरी प्रोटेग्यूस ने जो है वो कैप्चर किया खाली गोवा नहीं बलके दमन को दियू क साल स्टी को ये भी कुशन आता है वो कौन सी तीन जो है प्लेसिस थी जिने इनोंने कैप्चर किया तो इसे भी भूलेंगे नहीं या अब प्रोटेग्यूस जो है इन्हें हार का भी स्वामना करना पड़ा इंटिया में और इनको हराने वाले थे शाह जहां शाह जहां ने इनको करनाटका में जब इन्होंने करनाटका को कैप्चर करना चाहा तो हुबली में 1631 को जो है इन्हें हराया तो फिर जो है इन्होंने अपने को एक्सपेंड नहीं किया उसके बाद और जो है ये गौवा तक ही रहे अब कुछ क्ट्रिवीशन जो है वो प्रोटीवूस का इंडिया में है काफी जो है इनकी कंट्डिवीशन भी रही ए कुछ ऐसे इंपोर्टेंट जो है चीजें जुआ इन्होंने इंडिया में लाइक जिसका जो ही यूज आज तक हो रहा जैसे के हार्वेस्टिंग पैटेटोज आलू जो है प्रोटोगूज ने इंडिया में इंट्रोडूस किये सेकेंड रेट चिली ये माना जाता है जो लाल मिर्चे होती है ये भी एशिया प्रोटोगूज के निविगेटर ही लेके आए तबाकू आप जांते हैं इसका कितना ज्यूद इंडिया में चुन्च है तो ये भी सबसे पहले ईंटोडियूस जो किया गया है वह प्रोटोगूस नहीं इंडिया में किये पिर हम बात करते हैं, शिप बिल्डिंग जिस पर आज इतना बिजनस चल रहा है, शिप बिल्डिंग भी जो है, यही जो है प्रोटिजूर्स जो है, इंडिया को दे के गए हैं, पेनी की कंट्टिबिशन मानी जाती है, कि काथोलिक जो डिजाइन है चर्च का वो भी जो है, यही लेकर आये हैं, फिर प्रिंटिंग प्रेस, प्रिंटिंग प्रेस जो है, इंडिया में जो एंटर होती है, यह भी गोवा से ही एंटर हुई है, तो आप देखे है, यह देखे है नीचे आप, गोवा had the first printing press in इंडिया, तो गोवा जो है, आप जानते हैं, आप यह जो थ की गई 1576 में जो है इस्टैब्लिश की गई बाइदा जी सत्मिशनेरीज इन गोवाग फर्स्ट बुक जो है प्रिंट की गई इंडिया में उस बुक का नाम था डॉक्टरीन कृष्टा में 1538 में जो था वो बुक थी डॉक्टर इना क्रिष्टा तो यह पहली बुक जो थी वो प्रिंट की गई है इंडिया में अब इसके बाद जो है डच होंगे लेकिन हम एक दिन में जो है एक ही जो है वह और प्रोटविस की पावर को पढ़ेंगे फ़ारी यूर्पन पावर क पढ़ेंगे और इसके बाद एंसी को जो है वह कवर कवर करेंगे इस टॉपिक पर थैंक्स वर वाचिंग विश्यू गूट लाख